कि हमारी पुलिस है कि समय के इन रूप कि हम पुलिस का आधुनिकी करन कर सके कि इमांग लंबे समय से चली आ रही थे और इनी सब बातों को लेकर के डी जीज कॉंफरेंस में मन्य प्रधान मंत्री जी ने इस बात को कहा था स्मार्ड पुलिसिंग के एक नई अउधाना दी थी इसमार्ड पुलिसिंग क्या है इसके बारे में उन्होंने बहुत अच्छे डंग से कहता इस्टिक एंड सिंसेटिव इसमार्ड पुलिसिंग किस नई अउधाना पर आधारित जो एक नई द्रिष्टी मानने प्रधान मंत्री जी ने डिजीस कॉन्फरेंस में देश भर से आए वह पुलिस महानदीशकों के सामने कहीं थी उसी सिरिंखला में उत्तरप्रदेश पुलिस ने अपने यहां इन सभी बातों को अक्सर सर उतारने का प्रयास किया है आज हम सब इस बारे में देखते हैं कि पिसले साथ वर्स के अंदर उत्तरप्रदेश पुलिस ने देश के इंदर न केवल अपनी एक नई पैचान बनाई है बलकि उत्तरप्रदेश को भी एक नई पैचान दिलाने में एक महती भूमिका का निर्वहन किया है पिष्ले साथ वर्सके अंदर कानून का राज उत्तरप्रदेश में दिखाई दे यह इस पस्क रूप से हम सब को और दुनिया को भी दिखाई दे रहा है इस कानून के राज ने पुलिस को भी सम्मान दिलाया उसको विश्वास का प्रतीक भी बनाया लेकिन राज्य को एक नई पैचान देने के साथ ही निवेश और प्यापार की नई संभावनाओं विकास और रोजगार की एक नए युक में उत्तरप्रदेश को ले जाने का काम भी किया मुझे याद है 2017 में जब मुझे मुझे मंत्री पत की सपत लेने के बाद जब मैं पहली प्रसासनिक वैठक ले रहा था तब मैंने यूपी की अर्थ विवस्ता के वारे में जब जाना तो मुझे बताया गया कि आवादी में उत्तरप्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है लेकिन अर्थ विवस्ता में उत्तरप्रदेश देश की छटी अर्थ विवस्ता था लेकिन जैसे जैसे हम लोगों ने कानून का राज प्रदेश के अंदर स्थापित किया सुरक्सा का एक भेत्री नवातावरण दिया आज पैणाम हम सब के सामने है कि उत्तरप्रदेश देश के अंदर दूसरी अर्थविवस्ता बनकर के उबरा है और तेजी के साथ देश के एक बड़ी अर्थविवस्ता के रूप में अपने आपको स्थापित कर रहा है आधुनिक इंफ्रस्ट्रक्चर में नए युक में प कि अचप्रस्टुथ किया है कि क्या वह कि अज नारे नहीं है यह जमिनी हगिकत की अस्तर पर इसको हम देख़ने को मिलता है इस सब कह मन्हों करते हैं कि लेकिन इसके लिए प्रियास करना पड़ा था है इस बिना बहेद भाव की पुलिस वाल में भरती हो लिए पारदर्स तरीके से भरती की प्रकृया को संपन्य क्यादा सके उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग हो सके है आज आप देखते होंगे किसी भी जन्पद में जाईए बड़े-बड़े महानगरों को छोड़ दें तो सेस अन्या सामाने जन्पदों में विकास की प्रक्रिया के साथ जड़े वे जन्पदों में जाएंगे तो सबसे उची बिल्डिंग अगर कोई होगी तो वहाँ पुलिस लाइन के अंदर पुलिस के बन रहे आधनिक वैरेक वहाँ उसकी पुलिस के लिए जो अस्थापना स्विप्धाओं का विकास किया गया है कि टेनिंग की चमता को बढ़ाया गया है कि पुलिस बलके आधुनिकी करण के लिए अनेक प्रयास प्रारम हुए हैं और प्रयास के इस करम में पहली बार उत्तरप्रदेश के अंदर हम लोगों ने आधुनिकी के लिए एक फॉरेंशिक इंस्टिउड का गठन भी उत्तरप्रदेश में किया है जिसमें गत्व वर्सी हम लोगों ने उसमें पाठिकरम भी प्रारंब किया है कि उत्तरप्रदेश पुलिस की इनी आउसेक्ताओं को ध्यान में रखते हैं आम जन्म के मन में एक विश्वास वैदा हो पुलिस के पास कि इसके लिए यूपी वन वन टू कौर प्रभावी बनाने के लिए जो कदम उठाएगा इसका रिस्पॉंस टाइम कम हो सके टेक्नलोजी को अप्योग करते वे सामाने दिनों में भी किसी पर्व और त्यवार के दिनों में भी किसी वी वी आई पी विजिट के दोरान भी और अन्य महत्तुकून आउसरों पर भी पर्व और त्यवारों के आउसर पर भी हम लोगों की आउस्थिक्ता के नूप उस प्रकार की स्विधा दे सकें इसके लिए 112 के response time को कम करने के लिए और इसकी फ्लिट के दैरे को बढ़ाने इसमें 112 के PRB के संख्या को बढ़ाने के लिए जो प्रयास प्रारम हुए आज मुझे प्रसंता है कि फ्लिट में हम लोगों ने तीन वर्ष का एक बड़ा करिकम तै किया है इंसान